हिमाचल प्रदेश के शिमला में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी के जिला कमेटी का मानना है कि BJP सरकार और नगर निगम शिमला के करीब साढ़े चार वर्ष के कार्यकाल में शिमला शहर के विकास को लगभग ग्रहण लग गया है। जिला सचिव संजय चौहान का आरोप है कि BJP सरकार और नगर निगम शिमला शहर के लिए कोई भी परियोजना लाने से पूर्णतः विफल रहे हैं और पूर्व नगर निगम के अस्वीकृत और चलाई जा रही हजारों करोड़ रुपए की परियोजनाओं को भी पूर्ण नहीं कर पाई है। उन्होंने कहा कि शिमला के सर्वांगीण विकास के लिए सीपीएम BJP सरकार की जन विरोधी नीतियों के खिलाफ आंदोलन चलाएगी और आगामी नगर निगम के विधानसभा चुनाव में जन सरोकार की वैकल्पिक नीतियों को लेकर देश के सामने पेश होगी।
भारत की कम्युनिस्ट पार्टी की जिला कमेटी का मानना है जब से प्रदेश में भाजपा की सरकार और शिमला शहर में जो है नगर निगम में भाजपा सत्तासीन हुई है, लगभग साढ़े चार वर्ष से ज्यादा समय हो गया है, तब से जो है शिमला शहर के अंदर जो है विकास को जो है वो ग्रहण लगा है। और जो पूर्व नगर निगम के द्वारा जो परियोजनाएं स्वीकृत करवाई गई थी और जो जिनका कार्य जो है वो चल रहा था, वो भी जो है आज तक पूर्ण नहीं कर पाई है। और इससे जो है भाजपा की जो जन विरोधी नीतियां व जो विकास के प्रति जो नकारात्मक रवैया है वो जो है उजागर हुआ है। और जिस प्रकार से कल जो सांसद सुरेश कश्यप ने भी कार्यों की समीक्षा की बैठक में जो चिंता व्यक्त की है, इस कार्यों को जो तेजी नहीं आई है और कार्य जो है लगभग रुके पड़े हैं, तो वो भी जो भाजपा का जो विकास विरोधी चेहरा है उसको उजागर करता है। तो सीपीएम जो है आने वाले समय में इन जन विरोधी नीतियों के खिलाफ जो है आंदोलन चलाएगी और इसके साथ साथ जो है आगामी जो नगर निगम का चुनाव है और जो विधानसभा का चुनाव है उसमें जो है जन सरोकार की।